AKHIL KI SANGAT.
SABRAS Pitaa Ke Patra Putri Ke Naam. ये नाम है उस पुस्तक का जिसमें संकलित हैं कुछ ऐसे पत्र जो एक पिता ने अब से लगभग नब्बे वर्ष पहले दूर बैठी अपनी दस वर्ष की पुत्री को लिखे थे और इन पत्रों में पिता ने अपनी बेटी को दुनिया से, इंसानियत से इस बात से परिचित कराने की कोशिश की है कि ये दुनिया कैसे बनी, दुनिया के लोगों के साथ कैसे व्यवहार किया जाना चाहिए। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू के उन पत्रों की जो उन्होंने इलाहाबाद की नैनी जेल में रहते हुए 1928 के आसपास अपनी पुत्री इंदिरा प्रियदर्शनी नेहरू के नाम लिखे थे, जो उस वक्त दस वर्ष की थीं और मसूरी में थीं। हम इन पत्रों को सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि हमें लगता है कि आज गूगल, विकिपीडिया और इंटरनेट के युग में जब चौतरफा तकनीक और सूचना की बौछार है, तब लोग ये जानें, खासतौर पर किशोर और युवा ये समझें कि किस तरह से एक पिता उस जमाने में जब कोई ऐसी सुविधा नहीं थी, अपने बच्चों से, अपनी पुत्री से, जो जिसकी उम्र सिर्फ दस साल है, संवाद करना चाहता है और जो ना इतिहासकार है, फिर भी वो अपनी बेटी को यह समझाना चाहता है कि ये दुनिया कैसे बनी, इसका उद्भव कैसे हुआ, मानव कैसे बना, उससे पहले सबसे पहले इतिहास कैसे लिखा गया होगा, वेद कैसे लिखे गए होंगे। और शायद उस पिता की मंशा ये रही होगी कि वो अपनी बेटी को सोचने समझने की शक्ति दे, उसकी कल्पनाओं के लिए रिसोर्स मटेरियल दे और उसे ये सिखाए कि ये दुनिया बहुत बड़ी है। इसमें पंडित जवाहरलाल नेहरू ने लिखा है कि तुम जानती हो इंग्लैंड और हिंदुस्तान के बारे में बहुत कुछ, इंग्लैंड एक छोटा सा टापू है और भारत बहुत बड़ा देश है, पर फिर भी दुनिया इतनी बड़ी है कि भारत उसका एक छोटा सा हिस्सा है। और उसमें वो अपनी बेटी को बता रहे हैं कि किस तरह से उसकी सोच, उसके विचारों का फलक इतना विस्तृत होना चाहिए कि उसमें सारी दुनिया के लोगों के प्रति एक सद्भावना हो। तो हमें लगा कि इन पत्रों को पढ़ा जाए और एक बार फिर उस दृष्टि को समझा जाए जो एक पिता अपनी पुत्री को देना चाहता है।
ये सुखद संयोग ही कहा जाएगा कि जब हम इस दिलचस्प सिलसिले के अंतिम पत्र को लेकर हाजिर हुए हैं तो नवंबर का महीना समाप्त हो रहा है। इसी माह में दुनिया इन पत्रों के लेखक पंडित जवाहरलाल नेहरू के साथ साथ उनकी बेटी इंदिरा प्रियदर्शनी की जयंती भी मनाती है। यहाँ यह भी दोहराते चलें कि यह पत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री ने नहीं, बल्कि स्वाधीनता संग्राम में बार बार कारावास काट रहे पिता जवाहरलाल ने 1928 में अपनी 10 साल की बेटी इंदिरा के नाम लिखे थे, जो उन दिनों परिवार से दूर मसूरी में थी। मूल रूप से अंग्रेज़ी में लिखे गए इन पत्रों की कुल संख्या 30 थी, किंतु मूर्धन्य साहित्यकार मुंशी प्रेमचंद ने जब इनका हिंदी में अनुवाद किया तो उनतीसवें पत्र को संभवतः सरलता की दृष्टि से दो पत्रों में बांट दिया और हिंदी में पत्रों की संख्या इकतीस हो गई। उनतीसवें और तीसवें पत्र में आर्यों के हिंदुस्तान या यूँ कहें कि भारत में आगमन, यहाँ के मूल निवासी द्रविड़ों के साथ उनके संघर्ष, आर्यों के विंध्याचल पार न कर पाने और देश के दक्षिणी हिस्से पर द्रविड़ों का ही वर्चस्व रहने की दास्तान के साथ साथ उनकी बसावट रहन सहन उनके युद्ध कौशल, वेदों की रचना, उनमें निहित ज्ञान, मंत्रों और ऋचाओं की सरल सहज दास्तान है। अब बारी है पुस्तक के अंतिम यानी इकतीसवें पत्र की, जिसमें उल्लेख है उस युग का जिसमें रामायण और महाभारत जैसे महाकाव्यों की रचना हुई। लेखक जवाहरलाल उसे महाकाव्यों का युग कहते हैं। पहले इस पर लेखक पत्रकार Rajendra Bhatt की राय सुन ली जाए।
संवाद का यह आत्मीय और जीवंत सिलसिला रामायण और महाभारत जैसे मानवीय संवेदनाओं के विविध रूपों से संपन्न काव्यों के साथ विराम ले रहा है। वे काव्य जिनका भारत के विचार यानी आइडिया ऑफ़ इंडिया को स्वरूप देने में बड़ा योगदान है। उदार, मानवीय और विवेकपूर्ण भारतीयता की बुनियाद बिटिया के मन में मज़बूत करने के लिए इन भारतीय महाकाव्यों की नेहरू से बेहतर व्याख्या और कौन कर सकता है? वेदों और वेद आधारित साहित्य, उपनिषदों, ब्राह्मण ग्रंथों और आर्यणकों के बाद महाकाव्य युग आया।
रामायण और महाभारत जैसे क्लासिक काव्यों का युग। नेहरू जी बताते हैं कि इस दौर में आर्य देश का विस्तार पश्चिमोत्तर भारत से मध्य भारत में विंध्याचल तक और पूर्व में बंगाल तक हो गया होगा। आज का उत्तर प्रदेश का इलाका तब मध्य देश कहा जाने लगा। नेहरू जी की नज़र में पश्चिमोत्तर भारत से विंध्य बंगाल तक का यह पूरा इलाका अर्धचंद्र जैसा दिखता था। संभवतः इसीलिए अर्धचंद्र को आर्यजन अच्छा और शुभ मानते रहे होंगे। उनके प्रसिद्ध नगर जैसे काशी अर्धचंद्र के आकार के ही थे और नेहरू जी की नज़र में प्रयाग यानी इलाहाबाद में गंगा भी तो एक अर्धचंद्र बनाती है। तभी तो आर्यावर्त यानी भारत इंदु भूमि भी कहा जाता है। इंदु नाम चंद्रमा का भी है और इंदिरा का भी तो छोटा नाम इंदु ही है और नेहरू इसी ओर इशारा कर रहे हैं। रामायण यानी राम सीता की कथा मूलतः संस्कृत में ऋषि वाल्मीकि ने लिखी। फिर कई अन्य कृतिकारों ने कई रूपों में इसे लिखा। हमारे समय में इसका सबसे लोकप्रिय संस्करण तुलसीदास जी की लिखी रामचरित मानस है। राम के रावण से युद्ध की कथा संभवतः आर्यों के दक्षिण में विस्तार की कथा भी है। नेहरू जी इंदिरा को रामायण की सुंदर कथाएँ पढ़ने को प्रेरित करते हैं। महाभारत में लड़ाई आर्य द्रविड़ों की नहीं, बल्कि आर्य बंधुओं की ही आपसी लड़ाई है। लेकिन इनके बीच में गहरे अर्थों वाली अनेक कथाएँ गुथी हुई हैं। जीवन के गहरे अर्थों वाला सुंदर काव्य भगवत गीता भी तो विशाल ग्रंथ महाभारत का ही छोटा सा हिस्सा है। नेहरू जी कहते हैं कि हज़ारों वर्ष पूर्व रचे गए इन ग्रंथों को श्रेष्ठतम बुद्धि वाले लोगों ने रचा होगा। तभी तो आज भी ये गौरव ग्रंथों को भारत में हर बच्चा बड़ा जानता है और इनसे प्रेरित होता है, इनसे संबल प्राप्त करता है।
रामायण और महाभारत वेदों के जमाने के बाद काव्यों का जमाना आया। इसका यह नाम इसलिए पड़ा कि उसी जमाने में दो महाकाव्य, रामायण और महाभारत लिखे गए, जिनका हाल तुमने पढ़ा है। महाकाव्य पद्य की उस बड़ी पुस्तक को कहते हैं, जिसमें वीरों की कथा बयान की गई हो। काव्यों के जमाने में आर्य लोग उत्तरी हिंदुस्तान से विंध्य पहाड़ तक फैल गए थे। जैसा मैं तुमसे पहले कह चुका हूँ, इस मुल्क को आर्यवर्त कहते थे। जिस सूबे को आज हम संयुक्त प्रदेश कहते हैं, वो उस जमाने में मध्य देश कहलाता था, जिसका मतलब है बीच का मुल्क। बंगाल को बंग कहते थे।
यह एक बड़े मज़े की बात लिखता हूँ जिसे जानकर तुम खुश होगी। अगर तुम हिंदुस्तान के नक्शे पर निगाह डालो और हिमालय और विंध्य पर्वत के बीच के हिस्से को देखो जहाँ आर्यवर्त रहा होगा तो तुम्हें वो दूज के चाँद के आकार का मालूम होगा। इसीलिए आर्यवर्त को इंदु देश कहते थे। इंदु चाँद को कहते हैं। आर्यों को दूज के चाँद से बहुत प्रेम था। वे इस शक्ल की सभी चीज़ों को पवित्र समझते थे। उनके कई शहर इसी शक्ल के थे, जैसे बनारस। मालूम नहीं तुमने ख्याल किया है या नहीं, इलाहाबाद में भी गंगा दूज के चाँद की सी हो गई है। ये तो तुम जानती हो कि रामायण में राम और सीता की कथा और लंका के राजा रावण के साथ उनकी लड़ाई का हाल बयान किया गया है। पहले इस कथा को वाल्मीकि ने संस्कृत में लिखा था। बाद में यही कथा बहुत सी दूसरी भाषाओं में लिखी गई। इनमें तुलसीदास का हिंदी में लिखा हुआ रामचरितमानस सबसे मशहूर है। रामायण पढ़ने से मालूम होता है कि दक्षिणी हिंदुस्तान में वानरों ने रामचंद्र जी की मदद की थी और हनुमान उनके बहादुर सरदार थे। मुमकिन है रामायण की कथा आर्यों और दक्षिण के आदमियों की लड़ाई की कथा हो, जिनके राजा का नाम रावण रहा हो। रामायण में बहुत सी सुंदर कथाएँ हैं, लेकिन यहाँ मैं उनका ज़िक्र नहीं करूँगा। तुम्हें खुद उन कथाओं को पढ़ना चाहिए। महाभारत इसके बहुत दिन बाद लिखा गया। यह रामायण से बहुत बड़ा ग्रंथ है। यह आर्यों और दक्षिण के द्रविड़ों की लड़ाई की कथा नहीं है, बल्कि आर्यों के आपस की लड़ाई की कथा है। लेकिन इस लड़ाई को छोड़ दो तो भी यह बड़े ऊँचे दर्जे की पुस्तक है, जिसके गहरे विचारों और सुंदर कथाओं को पढ़कर आदमी दंग रह जाता है। सबसे बढ़कर हम सबको इसलिए इससे प्रेम है कि इसमें वो अमूल्य ग्रंथ रत्न है, जिसे भगवत गीता कहते हैं। ये ग्रंथ कई हज़ार बरस पहले लिखे गए थे। जिन लोगों ने ऐसे ऐसे ग्रंथ लिखे, वे ज़रूर बहुत बड़े आदमी थे। इतने दिन गुजर जाने पर भी ये ग्रंथ अब तक ज़िंदा हैं, बच्चे इन्हें पढ़ते हैं और सयाने इनसे उपदेश लेते हैं। इसके साथ ही पत्रों का यह सिलसिला तो संपन्न हुआ। हम आभारी हैं लेखक पत्रकार Rajendra Bhatt के, जिन्होंने हमारे लिए हर पत्र की सरल मीमांसा कर उसे समझने में हमारा साथ दिया। आइए सुने अंत में वे क्या कहना चाहते हैं।
इस तरह धरती के बनने, उस पर जीवन के प्रारंभ, मानव जाति के जन्म और उसके दबदबे से लेकर तिथियों वाले लिखित इतिहास की दहलीज तक पाठों का यह सिलसिला चलता है। यह सब स्कूलों पाठ्यपुस्तकों का शायद प्रारंभिक पाठ होता होगा। इतिहास के वर्षों के मील पत्थर लगाए जाने से पहले यह संवाद खत्म हो जाता है। तो यह परंपरागत स्कूल की रट कर नंबर बटोरने की कसरत नहीं है। नेहरू न ऐसे चिंतित पिता हैं जो खुद ट्यूशन नहीं पढ़ा पाने की कमी पत्रों से पूरी कर रहे हैं, न ऐसे शिक्षक हैं जो नंबर लाने वाले सवाल जवाब रटा रहे हैं। लेकिन वह एक विराट दूरदृष्टि और विवेक से संपन्न शिक्षक, एक बेहद मानवीय पिता और अन्याय, द्वेष तथा आत्मघाती मूर्खताओं से मुक्त समाज बनाने को तत्पर जिम्मेदार नागरिक हैं और इन सारे व्यक्तित्वों से बने एक सघन व्यक्ति हैं और यही थाती वह बिटिया को सौंपना चाहते हैं। इस अर्थ में यह पत्र पढ़ाई नहीं है, पढ़ाई की तैयारी है। ये पत्र यह नहीं बताते कि क्या पढ़ना चाहिए, हिंदू के व्यक्तित्व को ढालने की कोशिश करते हैं कि कैसे पढ़ना चाहिए और कैसे पढ़ी हुई बातों को समझना चाहिए। ये पत्र बताते हैं कि स्कूली किताबों से भी बड़ी प्रकृति की आसपास के जीवन की किताब है, जिसे विवेक से, समझदारी से देखने पढ़ने से स्कूल की किताब बेहतर समझ में आ सकती है। स्कूल कॉलेज की विज्ञान की उच्च शिक्षा पाया व्यक्ति भी व्यवहार में दकियानुशी, अविवेकी और कुतर्की हो सकता है। धर्मशास्त्र और मानविकी पढ़ा व्यक्ति भी खुदगर्ज, पाखंडी और धूर्त हो सकता है। इसलिए कैसे पढ़ें और समझें, ये क्या पढ़ें से ज़्यादा बड़ी बात है। और इसी बड़ी बात की छाप नेहरू बाल मन पर छोड़ना चाहते हैं कि कैसे पढ़ें और कैसे समझें। तभी तो पढ़ाई विवेक और मानवता के बेहतर और सबके लिए न्यायपूर्ण भविष्य की ओर ले जाएगी। तभी मानव जाति सभी के साथ सहानुभूति से आगे बढ़कर सह अनुभूति तक, सिंपैथी से आगे बढ़कर एम्पैथी तक जा सकेगी। तभी लोग संकीर्ण खांचों को तोड़कर समूची मानवता के लिए एकजुट हो सकेंगे। ये पत्र ऐसी ही दुनिया के बनने के विश्वास को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक ले जाते हैं। इसलिए लगता है कि ये छोटी किताब कुछ और सहायक सामग्री के साथ अगर हमारे समाज में बच्चों और नवकिशोरों की पाठ्य सामग्री का हिस्सा हो जाए तो फिर बच्चे जो भी पढ़ेंगे जान जाएँगे कि उसे कैसे पढ़ें और कैसे समझें। और इन प्रयासों से जो भारत बन सकेगा उसे रविंद्रनाथ ठाकुर की प्रसिद्ध कविता के मेरे इस साधारण रूपांतर से बेहतर तरीके से बताया जा सकता है। और वो रूपांतर है, मन निर्भय हो, जहाँ गर्व से ऊँचा सिर हो, ज्ञान न हो जकड़ा बंधन में, जहाँ संकरी दीवारों से मटी नहीं हो अपनी धरती, वाणी जहाँ उमड़ती सच की गहराई से और पूर्णता पाने के अंथक प्रयास हों, जहाँ न खो जाती विवेक की निर्मल धारा, मुर्दा रस्मों के बोझिल रेतीले मरु में अनुप्राणित हो तुमसे प्रतिपल, बुद्धि निरंतर छूती जाए चिंतन और कर्म के नूतन आयामों को, स्वतंत्रता के उस निर्मल प्रभात में मेरा यह देश जगे।
और अब चलते चलते बात करें इन पत्रों के हासिल की। आप सब सुनने वालों का तो पता नहीं, पर मुझे ये पढ़ते हुए ऐसा आभास हुआ कि मैं किसी पाठशाला में बैठा हूँ और गुरु जवाहरलाल अपनी दस साल की बेटी इंदिरा प्रियदर्शनी के साथ साथ देश दुनिया के तमाम बच्चों को जगती के वे रहस्य समझा रहे हैं, जिन्हें बड़े होकर वे बच्चे खुद ज्ञान विज्ञान की कसौटी पर परख सकेंगे। ज़मीन के उद्भव से लेकर सजीव और निर्जीव चराचर के जन्म और विकास के बाद धरती के सर्वश्रेष्ठ कहलाने वाले प्राणी मानव के विकास की ये गाथा किसी छपी छपाई सुंदर जिल्द वाली पुस्तक से नहीं, बल्कि प्रकृति की पुस्तक से पढ़ाई और सुनाई गई। जेलीफिश से लेकर बंदर, हाथी और इंसानों का अस्तित्व धरती पर कैसे पनपा? इंसान ने पूरा पाषाण युग से लेकर नवपाषाण और उसके बाद के युग में कैसे पेट भरने, अपनी रक्षा करने, औज़ार और हथियार बनाने, तांबे और लोहे से लेकर सोने चांदी तक के उपयोग के गुर सीखे। इंसान प्रकृति के संग तादाद में रखकर कैसे विकास के रास्ते पर आगे बढ़ा, कैसे सामाजिक प्राणी बना, समूहों कबीलों में कैसे जीना शुरू हुआ, फिर जाति भेद, वर्ण भेद, राजा और प्रजा का भेद कैसे पनपा, देवता की पूजा से लेकर मंदिर और पुरोहित तक का समाज में दबदबा कैसे कायम हुआ, भाषाओं और लिपियों ने कैसे आकार लिया, भोजपत्रों से लेकर कागज़, स्याही और लिखाई की शुरुआत कैसे हुई, चीन और भारत से लेकर मिस्र तक नदी घाटी सभ्यताएँ कैसे पनपी, यानी हम कह सकते हैं कि हमारे आसपास सृष्टि के विकास का ये जादुई सफ़र दस साल की इंदिरा और इन पत्रों को पढ़ने सुनने वाले आपके हमारे जैसे तमाम बच्चों ने किसी तिलस्म या दकियानुसी किस्सों के सहारे अथवा हॉन्टेड हाउस के रास्ते नहीं तय किया, बल्कि धरती, आकाश, नदियों, घाटियों पेड़ पौधों कंदराओं, चट्टानों में दबे जीवाश्म या फॉसिल्स के विज्ञान सम्मत बिंबों और विवेक तथा तर्क की उंगली पकड़कर तय किया। लोकतंत्र और सामाजिक सामंजस्य के पैरोकार जवाहरलाल नेहरू ने इन पत्रों के माध्यम से न केवल अपनी बेटी, बल्कि तमाम पीढ़ियों और नस्लों को खुद को औरों से बड़ा समझने के बजाय समाज में परस्पर मिलजुल कर रहने और व्यर्थ के संकीर्ण विवादों में न फंसने की जो सीख लगभग सौ साल पहले दी थी, वो आज भी हर पीढ़ी के लिए ज़रूरी है। पहले ही पत्र में उनका यह कथन दोहराने से बात साफ़ हो जाती है कि हमारा हिंदुस्तान बहुत बड़ा देश है, पर सारी दुनिया का एक छोटा सा हिस्सा ही है। Pitaa Ke Patra Putri Ke Naam पुस्तक का पाठ तो संपन्न हो रहा है, किंतु आप AKHIL KI SANGAT से जुड़े रहिए। नमस्कार।
AKHIL KI SANGAT YouTube चैनल पर आप और भी बहुत कुछ सुन सकते हैं।